गाइस आप सबका स्वागत है एक बार फिर से हमारे YouTube channel में। आपका दोस्त जावेद अली आपके लिए एक नया वीडियो लेके आया हूँ। gas cylinder कभी लीकेज होती है और वो किस वजह से होती है मैं बताता हूँ कि इसके अंदर एक रिंग नुमा एक रबड़ की रिंग होती है जो सूख जाती है या घिस जाती है, तो उसको हमें निकाल लेना है इस, इस तरह से पेचकस की सहायता से। ये देखो, आपको वीडियो में को मैं जूम करके दिखाता हूँ। ये देखो, बिल्कुल रबड़ इसका गला हुआ है, बिल्कुल सूखा हुआ है रबड़, ड्राई है ये, इसलिए लीकेज की प्रॉब्लम आती है। ठीक है ना, बिल्कुल सूखा है। अब हमें सिर्फ इस रबड़ को चेंज कर देना है, ठीक है। और इधर इसको थोड़ा सा कपड़ा मार के या उंगली से ऐसे साफ करके सिलेंडर को रबड़ लगा देना है। अब देखिए ये रबड़ है, मैंने इस पर हल्का सा ऑयल लगा लिया है और इसको इस तरह से अब इस रबड़ को हमें फिट कर देना है। और इसको बिल्कुल इस तरह से फिट कर देना है कि वापस ये रिंग स्पेस में लग जाए और ये फिर ये जो लीकेज की समस्या है वो ख़त्म हो जाएगी, ठीक है। तो वीडियो आपको कैसा लगा लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। फिर मिलूंगा एक नई वीडियो से, तब तक जय हिंद, जय भारत।